हेलो दोस्तों, आज की breaking news, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताजा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूं लेकर Aaj Ka Akhbar. सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 1 दिसंबर 2022 और दिन है गुरुवार। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे, पीएम नरेंद्र मोदी आज गुरुवार से फिर दो दिन के गुजरात दौरे पर। सेंसेक्स ने पहली बार किया तिरसठ हजार का लेवल पार। भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीसरा ओडीआई हुआ रद्द, इंडिया एक शून्य से हारी सीरीज। हॉकी में ऑस्ट्रेलिया को दी शिकस्त। हरियाणा के गुरुग्राम में सिंगर दलेर सिंह का फार्म हाउस हुआ सील। और ऐसी तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नजर, तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। समुद्री जीवन बेहद रोचक और रहस्यों से भरपूर है। करीब तिरसठ साल पहले उन्नीस सौ सत्तावन में एक विशाल ऑक्टोपस मिला था जिसका वजन था 270 किलोग्राम और उसकी भुजाएं 5 मीटर लंबी थीं। हम आपको बता दें कि ऑक्टोपस के तीन दिल होते हैं, जिसमें दो खून की सप्लाई का काम करते हैं और तीसरा उस खून को शरीर के सभी अंगों तक पहुंचाने का काम करता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इनके खून का रंग नीला होता है। दरअसल उनके खून में तांबे की मात्रा अधिक होती है, जिस वजह से खून नीला हो जाता है। ऑक्टोपस की कुछ प्रजातियां बहुत ही जहरीली होती हैं, जिससे मनुष्यों की मौत भी हो सकती है। अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुरुवार से फिर दो दिन के गुजरात दौरे पर रहेंगे। इन दो दिनों में वे सात रैलियां और अहमदाबाद में एक मेगा रोड शो भी करेंगे। पीएम आज गुरुवार को पंचमहाल के कालोल, छोटा उदयपुर के बारडोली और हिम्मतनगर में रैलियां करेंगे। इसके बाद शुक्रवार को काकरेज, पाटड़, सोत्रिजा और अहमदाबाद में रैलियां करेंगे। वहीं अहमदाबाद में रैली से पहले उनका मेगा रोड शो भी होगा। बता दें कि आज गुजरात में पहले चरण के चुनाव की शुरुआत हो रही है। दोस्तों, Aaj Ka Akhbar को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में कृपया मेरी मदद करें और इस पॉडकास्ट को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स व अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जरूर शेयर करें। साथ ही यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर टैप कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। पंजाब के संगरूर में कल बुधवार को सीएम भगवंत मान के आवास पर मजदूरों ने अपनी कई मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। इसके चलते पंजाब पुलिस ने मजदूरों पर लाठीचार्ज कर दिया। बताया जा रहा है कि मजदूर यूनियन रोज का मेहनताना बढ़ाकर सात सौ रुपए करने की मांग कर रहा था। अमित शाह बोले, गुजरात में आपका खाता नहीं खुलेगा, यानी आम आदमी पार्टी को एक भी सीट नहीं मिलेगी। उन्होंने कहा, हमारा मुकाबला कांग्रेस से है, लेकिन उसकी हालत पहले से ही खस्ता है। इससे राज्य में भाजपा की सरकार आना तय है। गुजरात में एक्शन टास्क फोर्स एटीएस को कल बड़ी कामयाबी मिली। टीम ने वडोदरा के पास एक फैक्ट्री में छापा मारकर 500 करोड़ रुपए मूल्य की ड्रग्स बरामद की। इस मामले में अब तक पांच लोगों को अरेस्ट किया गया है। चुनाव आयोग के ताजा आंकड़ों के मुताबिक 2021-22 22 के दौरान केंद्र में सत्ता में काबिज भाजपा सरकार को 614 करोड़ रुपए चंदे में मिले। कांग्रेस पार्टी को चंदे में मिले रकम से ये छह गुना अधिक है। कांग्रेस को सिर्फ पंचानवे करोड़ रुपए का ही चंदा मिला। बेंगलुरु में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम के गार्ड ने एटीएम मशीन से 20 लाख रुपए चुरा लिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक युवक ने गर्लफ्रेंड से शादी करने के लिए पैसे चुराए। बिल्किस बानो गैंगरेप केस में उम्र कैद की सजा पाए 11 दोषी 18 साल जेल में रहने के बाद रिहा हो चुके हैं। अब इस मामले में बिल्किस ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। श्रद्धा मर्डर केस में आफ्ताब की नई गर्लफ्रेंड सामने आई है। उसने दावा किया है कि श्रद्धा के मर्डर या उसके टुकड़ों से उसका कोई लेना देना नहीं है। उसे अंदाजा भी नहीं था कि आफ्ताब ने इसी घर में श्रद्धा की लाश के टुकड़े रखे हुए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पॉलीग्राफ टेस्ट में आफ्ताब ने कबूल कर लिया है कि उसी ने श्रद्धा की हत्या की है और उसे इसका कोई अफसोस भी नहीं है। आज आफ्ताब का नार्को टेस्ट होना है। दिल्ली में एमसीडी चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल प्रचार में जुटे हैं। इस दौरान मंगलवार को एक महिला ने सीएम केजरीवाल से सवाल किया कि आपने मफलर क्यों नहीं पहना है। इसके जवाब में उन्होंने कहा, अभी ठंड नहीं आई है। आपने ये वीडियो शेयर किया है। रूस के साइबेरिया इलाके में तेरह अलग अलग वायरस पाए गए हैं, जिनमें से एक वायरस अड़तालीस हजार पांच सौ साल पुराना है। वैज्ञानिकों ने इन सभी को जॉम्बी वायरस नाम दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि यह इतनी सदियों से बर्फ के नीचे दबे रहने के बावजूद जिंदा है। पूर्व चीनी राष्ट्रपति जियांग जेमिन का छियानवे साल की उम्र में निधन हो गया। उन्हें ल्यूकेमिया की बीमारी थी। साउथ कोरिया के एयर डिफेंस जोन में दो चीनी और छह रूसी लड़ाकू विमान घुस गए। सियोल के ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने इसकी जानकारी दी। इसके बाद साउथ कोरिया की एयरफोर्स ने अपने लड़ाकू विमान इस जोन में भेजे। अफगानिस्तान के सामंगन प्रांत में बुधवार को एक स्कूल पर आतंकियों ने बम से हमला किया। इस घटना में 10 बच्चों समेत 16 लोग मारे गए, जबकि 24 घायल हैं। अमेरिका ने एक रिपोर्ट में कहा है कि चीन ने उसके अधिकारियों को धमकी दी है। उसने अमेरिकी अधिकारियों को भारत चीन रिश्तों पर कुछ न कहने की चेतावनी दी है। पेंटागन की रिपोर्ट के मुताबिक चीन भारत के साथ बॉर्डर पर भी टेंशन कम करना चाहता है। इसके पीछे चीन का मकसद साफ समझ आ रहा है। चीन नहीं चाहता कि भारत और अमेरिका की नजदीकियां बढ़ें। वहीं अमेरिकी सीनेट ने same sex marriage bill pass कर दिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अब इसे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के पास फाइनल अप्रूवल के लिए भेजा जाएगा। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में कट्टरपंथियों ने अहमदिया समुदाय के कब्रिस्तान पर हमला किया। यहाँ संदिग्धों ने कब्रों को तोड़ दिया और उन पर अहमदी विरोधी नारे लिख दिए। चीन में पुलिस की सख्ती के बावजूद जीरो कोविड पॉलिसी के खिलाफ प्रदर्शन जारी है। ग्वांगझू शहर में लोग पुलिस पर कांच की बोतलें फेंकते नजर आए। साथ ही लोगों ने राष्ट्रपति शी जिनपिंग के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। मैक्सिको में मेडिकल साइंस का दुर्लभ केस सामने आया है। यहाँ एक बच्ची दो दशमलव दो इंच लंबी पूंछ के साथ पैदा हुई है। बाद में इसकी लंबाई शून्य दशमलव आठ सेंटीमीटर और बढ़ गई थी। यह देख डॉक्टर्स भी दंग रह गए क्योंकि दुनिया में अब तक सिर्फ ऐसे 40 मामले मिले हैं। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने आज 1 दिसंबर को रिटेल डिजिटल रूपी के पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च करने की घोषणा की है। पायलट प्रोजेक्ट में डिजिटल रूपी क्रिएशन, डिस्ट्रीब्यूशन और रिटेल यूज की पूरी प्रोसेस को बारीकी से परखा जाएगा। कच्चे तेल के दाम गिरने के चलते देश में पेट्रोल डीजल की कीमतों में चौदह रुपए तक की कमी आ सकती है। इंटरनेशनल बाजार में कच्चे तेल यानी ब्रेंट की कीमत जनवरी से निचले स्तर पर है। यह अब इक्यासी डॉलर के नीचे आ गई है। अमेरिकी क्रूड चौहत्तर डॉलर प्रति बैरल के करीब है। मुंबई में मौजूद एशिया के सबसे बड़े स्लम धारावी को अडानी ग्रुप रीडेवलप करेगा। अडानी ग्रुप ने सबसे ज्यादा पांच हजार उनहत्तर करोड़ रुपए की बोली लगाकर इस प्रोजेक्ट को हासिल किया। चीन में जिनपिंग सरकार की आलोचना के बाद गायब हुए दिग्गज ई कॉमर्स कंपनी अलीबाबा के फाउंडर जैक मा के जापान के टोक्यो में होने की खबर है। खबरों की माने तो वे अपनी हत्या के डर से जापान में रह रहे हैं। चीन से वह अपना पर्सनल शेफ और सिक्योरिटी भी ले गए हैं और आजकल पेंटिंग करके समय बिता रहे हैं। प्रणय रॉय और राधिका रॉय ने एनडीटीवी के प्रमोटर ग्रुप आरआरपीआरएच के बोर्ड के डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया है। अडानी ग्रुप एनडीटीवी में पहले ही उनतीस दशमलव एक आठ फीसदी हिस्सेदारी ले चुका है और एडिशनल छब्बीस प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल करने के लिए ओपन ऑफर भी ले आया है। टोयोटा किर्लोस्कर मोटर के वाइस चेयरपर्सन विक्रम किर्लोस्कर का 29 नवंबर को दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। वह चौसठ साल के थे। शेयर बाजार कल पहली बार तिरसठ हजार के पार पहुंच गया। कारोबार के दौरान सेंसेक्स तिरसठ हजार तीन सौ तीन के नए ऑल टाइम हाई पर भी पहुंचा। कल सेंसेक्स 417 अंक बढ़कर तिरसठ हजार निन्यानवे पर बंद हुआ। निफ्टी ने भी कल नया ऑल टाइम हाई और क्लोजिंग बनाया। कारोबार के दौरान निफ्टी 18,816 के स्तर पर पहुंचा। अंत में ये 140 अंक ऊपर अठारह हजार सात सौ अट्ठावन पर बंद हुआ। व्हाट्सएप ने अक्टूबर में 23 लाख अकाउंट्स पर बैन लगाया। इन अकाउंट्स की शिकायत की गई थी। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। भारत और न्यूजीलैंड के बीच क्राइस्ट चर्च के हेगले ओवल में खेला गया तीसरा वनडे बारिश के कारण रद्द हो गया। हालत ये थी कि अगर दो ओवर और हो जाते तो न्यूजीलैंड मैच जीत जाता। फिर भी तीन ओडीआई मैचों की सीरीज न्यूजीलैंड ने एक शून्य से अपने नाम की। Tom Latham man of the series बने। कल खेले गए हॉकी मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को चार तीन से हरा दिया। रोमांचक मुकाबले में उनसठवें मिनट तक स्कोर तीन तीन से बराबर था। आखिरी मिनट में भारत के आकाशदीप ने मनदीप सिंह के पास पर बॉल को नेट में पहुंचा दिया और टीम को जीत दिला दी। पांच मैचों के पहले दो मैच जीतकर ऑस्ट्रेलिया सीरीज में दो एक से आगे है। करीब सत्रह साल बाद टेस्ट सीरीज खेलने पाकिस्तान पहुंची इंग्लैंड की क्रिकेट टीम संकट में घिर गई है। आज 1 दिसंबर से तीन टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाना है और इंग्लैंड टीम के चौदह मेंबर वायरल फीवर से ग्रस्त हैं।
इंडियन क्रिकेट टीम के सिलेक्शन प्रोसेस पर कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने सवाल उठाया है। उन्होंने ट्वीट में संजू को बेंच पर बैठाए जाने का कारण पूछा। इक्वाडोर और सेनेगल के बीच हाई वोल्टेज मुकाबला खेला गया। इसमें सेनेगल ने दो एक से जीत दर्ज की। वहीं नीदरलैंड ने होम टीम कतर को दो शून्य से हरा दिया। अमेरिका ने ग्रुप बी के मुकाबले में ईरान को एक शून्य से हराया। हार के मातम के बदले ईरानी लोग खुशियाँ मनाते दिखे। इसे हिजाब विरोध मूवमेंट से जोड़कर देखा जा रहा है। फीफा वर्ल्ड कप में कल शुक्रवार यानी 2 दिसंबर को पहली बार महिला रेफरी देखने को मिलेंगी। फ्रांस की स्टेफनी फ्रापार्ट जर्मनी और कोस्टारिका के बीच होने वाले मैच में फील्ड रेफरी की जिम्मेदारी संभालेंगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बुधवार को राष्ट्रपति भवन में 2022 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए। इस दौरान राष्ट्रपति भवन में खिलाड़ियों और कोच को सम्मानित किया गया। टेबल टेनिस खिलाड़ी अचंत शरत कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न दिया गया। वहीं चेस ग्रैंडमास्टर आर प्रज्ञानंद समेत 25 दूसरे स्पोर्ट्स प्लेयर को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। वसीम अकरम ने हाल ही में रिलीज बायोग्राफी सुल्तान में लिखा है कि उन्नीस सौ चौरासी में जब मैंने पाकिस्तान के लिए डेब्यू किया तो उस समय के दिग्गज बल्लेबाज सलीम मलिक का व्यवहार काफी खराब था। अकरम ने आरोप लगाया कि मलिक उनसे कपड़े और जूते साफ करवाते थे। इसके अलावा वे उन्हें मालिश करने को भी कहते थे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यदि Aaj Ka Akhbar आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अपनी एक प्यारी सी लाइक देकर सपोर्ट करना ना भूलें और इसे उन मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हो। तो चलिए अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। दिल्ली से सटे हरियाणा के गुरुग्राम में मशहूर सिंगर दलेर मेहंदी के फार्म हाउस को सील कर दिया गया है। करीब डेढ़ एकड़ में सोहना क्षेत्र की दमदमा झील के पास बने इस फार्म हाउस को बनाने के लिए अनुमति ही नहीं ली गई थी। साउथ के सुपरस्टार विजय देवरकोंडा से बुधवार को ईडी ने पूछताछ की। देवरकोंडा सुबह करीब आठ बजे ईडी के दफ्तर पहुंचे थे। उनसे फिल्म लाइगर में विदेशी फंडिंग को लेकर जांच एजेंसी ने सवाल जवाब किए। रियल लाइफ स्टोरी आधारित फिल्म सलाम वेंकी से काजोल फिल्मों में वापसी करेंगी। फिल्म 9 दिसंबर के दिन रिलीज होगी। रोहित शेट्टी की अपकमिंग फिल्म सर्कस इस क्रिसमस पर रिलीज होने वाली है। इसका ट्रेलर 2 दिसंबर को आउट होगा। उधर गोवा में हुए फिल्म फेस्टिवल के दौरान जय भीम के मेकर्स ने इस फिल्म के सीक्वल को लेकर अनाउंसमेंट कर दी है। नोरा फतेही ने हाल ही में कतर में हो रहे फीफा वर्ल्ड कप के दौरान हुए एक फैन फेस्ट में परफॉर्मेंस दी। इस इवेंट के दौरान उन्होंने सबका दिल जीतते हुए तिरंगा हाथ में लेकर जय हिंद का नारा लगाया। Bollywood एक्ट्रेस कृति सेनन और सुपरस्टार प्रभास इन दिनों अपने लिंकअप की खबरों की वजह से परेशान हैं। कृति सेनन ने इसे अफवाह करार दिया। वरुण धवन ने भी कहा कि उनकी बात को एडिट करके दिखाया गया। अगर बार-बार सीसीटीवी गायब हो तो शक किसी चोर पर ही जाता है, लेकिन कन्याकुमारी में सीसीटीवी चुराने वाले एक बंदर का वीडियो वायरल हो रहा है। प्लाईवुड शॉप में पिछले कुछ समय से सीसीटीवी कैमरे चोरी हो रहे थे। एक के बाद एक तेरह कैमरे गायब हो चुके थे, पर चोर पकड़ा ही नहीं जा रहा था। दुकानदार इस बात से परेशान था क्योंकि चोर का चेहरा कभी भी दिख नहीं रहा था। फिर एक वीडियो में असली चोर की हरकत रिकॉर्ड हो गई। ये जानकर खुद दुकानदार भी हैरान है कि एक बंदर ऐसा कर रहा था। तो दोस्तों, ये हो गए आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताजा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था, हु ने मंकी पॉक्स बीमारी का नाम बदलकर क्या कर दिया है? ए पॉक्स, न्यू पॉक्स या एम पॉक्स? सही जवाब है एम पॉक्स। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि रूस के साइबेरिया में हाल ही में मिले 48,500 साल पुराने वायरस का नाम क्या रखा गया है? A mummy virus, B zombie virus या सी लासा वायरस। कृपया comment के माध्यम से अपना उत्तर जरूर दें। Aaj Ka Akhbar अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And once again I request you to please subscribe our channel and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं Aaj Ka Akhbar. तब तक के लिए नमस्कार।